जम्मू कश्मीर के विभिन्न हिस्सों में उचित योग्यता और साख के बिना अवैध रूप से दवा का अभ्यास करने वाले व्यक्तियों के उदाहरणों की सूचना दी गई है। इस तरह के प्रतिरूप अक्सर चिकित्सा सहायता की मांग करने वाले रोगियों की कमजोरियों का फायदा उठाते हैं और जोखिम में रहने वाले पेशेवर नैतिक मानकों का उल्लंघन करते हैं। इन व्यक्तियों की धोखाधड़ी प्रकृति से अनजान मरीजों को गलत तरीके से गलत उपचार और उनके स्वास्थ्य के लिए संभावित नुकसान के लिए असंवेदनशील होते हैं। नकली डॉक्टरों का प्रसार कई कारकों का परिणाम है, जिसमें भर्ती प्रक्रियाओं के दौरान कड़े स्क्रीनिंग तंत्र की कमी और इस मुद्दे को हल करने के लिए एक व्यापक नियामक ढांचे की अनुपस्थिति सहित कई कारकों का एक परिणाम है। अगर आप भी ऐसे कई फर्जी डॉक्टरों को जानते हैं तो इसकी सूचना स्वास्थ्य विभाग को जरूर दें।
बुजुर्ग, आप लोग प्रैक्टिस जहां भी करते हो गलत है। मैं आपके गांदरबल क्लिनिक पे भी आया, मैंने आपको पहले ही हिंट दी थी। मैं श्रीनगर भी आया, हर एक चीज रिकॉर्ड है मेरे पास। आपका एक एक डिग्री गलती छत कर्मस, एडिट यस डिग्री छत कर्मस, तथ श्रीनगर बंद कर लिखित।
चलो माफी, बे क्या हक बक
ना माफी कित कन तुम ये डॉक्टर आफ्टर गॉड के बाद डॉक्टर यहाँ कश्मीर में होता है। जेल तो फेक डॉक्यूमेंटन पे प्रैक्टिस करी तो हमारे कौम का क्या होगा?
बेटा,
आप मुझे बता दीजिए, आप लोगों ने तो बर्बाद करके रखा है ना।
ये चीज
हाँ, ये आपका वो वही रजिस्ट्रेशन नहीं निकल रही है तो, तो है ही मैं डिग्री ये मैंने क्लिनिक वाले डिग्री दिखाओ मुझे ना। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर बारी नायक, टर्मिनेटर प्रोफेसर। आज हम बात करेंगे मुन्ना भाई एमबीबीएस जो मूवी है वो प्रैक्टिकली लाइफ में होती है, ऐसे डॉक्टर्स हमारी सोसाइटी में है कि नहीं, आज उन्हीं पे बात करेंगे जो ये फेक डॉक्टर्स है, जो मुन्ना भाई एमबीबीएस जैसे डॉक्टर लोग यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर में हर जगह आप लोगों को प्राइवेट क्लिनिक्स पे मिल जाते हैं और देखते हैं आप लोगों को और आपकी उन दवाई खाते हैं आप लोग, उनको कैसे मैंने आज एक्सपोज किया एक डॉक्टर को, बारी इसके बाद बहुत सारी है, बहुत सारों की लिस्ट बनी हुई है, उनको कैसे मैंने 10 से लेके 12 दिन में एक्सपोज किया मैं और मेरी टीम ने। आज हमने सिटिंग ऑपरेशन लगाया, 12 दिन से हम फॉलो कर रहे थे, आज सिटिंग ऑपरेशन, क्योंकि आज 3 फरवरी थी, सैटरडे का दिन था। सैटरडे इस डॉक्टर की जो अपॉइंटमेंट टाइमिंग थी वो अनंतनाग में थी और अनंतनाग में लाल चौक और पेशेंट मैं खुद ही बना था, वो आप खुद देख लीजिए मैं कैसे कैसे गया। चौक है वहां गए और मैंने कैसे एज ए एक्ट किया एज ए पेशेंट। और डॉक्टर गुलजार साहब जो एमबीबीएस है, एमडी है, कहां से, पीजीआई से, और गैस्ट्रो एंट्रोलॉजिस्ट है, आप पूरा देख सकते हैं लिस्ट में। और इनकी जो रजिस्ट्रेशन नंबर है, क्योंकि ये सब मेरे सामने है, वन फाइव ज़ीरो फोर। और फ़ी जो ये लेते हैं, ये थ्री हंड्रेड फ़ी लेते हैं, लेकिन इन्होंने मुझसे फ़ी नहीं ली, क्योंकि इन्होंने कहा शायद आप भी डॉक्टर साहब हो, इसलिए उन्होंने नहीं ली। और अचानक जब मैं क्लिनिक में एंटर होता हूं, कोई ना कोई सोर्स उस क्लिनिक वाले को इंटीमेट करता है, डॉक्टर बारी आपके क्लिनिक में आया, तो वो जल्दी क्लिनिक वाला भाग जाता है, कहीं से उसको फोन करता है डॉक्टर साहब को कि डॉक्टर बारी है, इससे फीस ना लीजिए। फीस उन्होंने नहीं लिया और मैंने फिर दवाई भी नहीं ली वहां से। उसके बाद जब मैं निकला वहां से, फिर डॉक्टर साहब के कंटिन्यू मुझे कॉल आने लगे, आप मुझसे मिलिए, मुझे बात करनी है, या उसको कुछ लालच थी, आपको जो भी चाहिए वो, क्योंकि मैंने फिर चंद मीडिया वालों को भी वहां लिया, उनको भी उन्होंने ऑफर किया था, लेकिन काम हर एक चीज मैंने बर्स्ट किया हुआ था, होमवर्क था। अगर हम देखेंगे जम्मू एंड कश्मीर मेडिकल काउंसिल में जब हम एंटर करते हैं, वेबसाइट जब निकलती है, फिर हम एंटर करते हैं इसका रजिस्ट्रेशन नंबर 15404। जब एंटर करते हैं तो वहां जो निकलते हैं वो निकलते हैं डॉक्टर जहूर अहमद साहब, सन ऑफ गुलाम हसन। आप खुद देख लीजिए, मैं पूरे वेबसाइट पे दिखा रहा हूं। और फिर जब मैं ये भी फेल होता है, क्योंकि यहां पर गुलजार साहब तो कहीं आए नहीं, उसके बाद मैं गुलजार साहब के नाम से सर्च दे देता हूं, लेकिन वो भी नाम कहीं नहीं। गुलजार साहब पेरेंटेज आती है, लेकिन मेन डॉक्टर कोई भी गुलजार साहब नहीं आता है। ऑल दो बहुत सारा सर्च करता हूं, बहुत टाइम लगाता हूं सर्च में, कहीं भी नहीं मिलते हैं मुझे गुलजार साहब, मीन्स मुन्ना भाई एमबीबीएस, वो कहीं भी लिस्ट में नहीं है जम्मू एंड कश्मीर मेडिकल काउंसिल के लिस्ट में, क्योंकि हर एक अपडेट है, हर एक रजिस्ट्रेशन नंबर वहां पर दिया है, लेकिन वो कहीं नहीं है। अब देख लीजिए, आज से बारह दिन पहले मुझे पता चलता है, उसमें मैंने लीड दे, लीड मुझे मिली, वो भी उमर भाई है मेरे, और बहुत अच्छे टीम मेंबर है। उन्होंने मे, मेन क्रेडिट मैं उमर भाई को ही देना चाहता हूं, क्योंकि उन्होंने उनका ही पूरा प्लान था और पूरा एग्जीक्यूट उन्हीं को करना था, क्योंकि मैंने उनको ही पूरा नेटवर्क दिया था, मैंने उनको पूरा एसेस दिया था, हर एक चीज उन्हीं पे डाली थी और वो हेड कर रहे थे, लीड कर रहे थे। उमर भाई को सल्यूट, क्योंकि उन्होंने बहुत अच्छा काम किया इस पूरे को बर्स्ट करने में। उसके बाद उन्होंने क्या किया, वो एक उमर भाई एक फार्मासिस्ट बने। फार्मासिस्ट के जरिए इन्होंने क्या लालच दी गुलजार साहब को, जिनकी फोटोग्राफ पीछे है, कार्ड भी दिखा रहे हैं हम, डॉक्टर साहब को उन्होंने लालच दी कि आपको फोर्टी थाउजेंड में अपने इस पे मेडिकल शॉप पे दे दूंगा, मंथली सैलरी, आपको दो घंटे देने हैं। उसके बाद हमने धीरे धीरे मेरी टीम ने जो हेडेड बाय उमर साहब है, इन्होंने कलेक्ट इंफॉर्मेशन करना स्टार्ट किया, इसकी डिग्री और इवन हर एक सर्टिफिकेट, आगे करूंगा सर्टिफिकेट्स का खुलासा मैं क्या क्या, और जो सर्टिफिकेट है उसमें सीधे पीजीआई चंडीगढ़ से इन्होंने किया है एमडी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इन्होंने एडिट की है कश्मीर यूनिवर्सिटी की डिग्री, और उसमें क्रॉस में जब आया तो ऊपर कश्मीर लिखा है, नीचे श्रीनगर लिखा है, तो वो फंस गया बंदा, कश्मीर यूनिवर्सिटी का लोगो, और वो फंस गया बंदा, तो वो डिग्री भी हमारे पास है, वो भी आप देख सकते हैं। उसके बाद अगर हम प्रोफाइल देखेंगे गुलजार साहब का, आप इनका कार्ड देखेंगे, उस पर लिखा है एमबीबीएस, एमडी जनरल मेडिसिन और सुपर स्पेशलिस्ट in gastro medicine. उसके बाद डिग्रियाँ कहाँ से हैं? From medical education department of USA. उसके बाद क्या है, मेंबरशिप कहाँ की है? Royal Society of Health London. You get shocked. उसके बाद कंसल्टेंट है, ये फिजिशियन है, स्पेशलिस्ट है, गैस्ट्रो मेडिसिन में आ, मतलब एक्सपर्ट है। उसके बाद अनफॉर्चुनेटली रेडियो कश्मीर श्रीनगर से भी एक सर्टिफिकेट मिला हुआ है 24 4 1989। Are not they fools? आप खुद देख लीजिए, रेडियो कश्मीर श्रीनगर ने भी इनको एक सर्टिफिकेट दिया है, उसमें लिखा है सीधे हमारे टेक्निकल स्टाफ को ट्रेनिंग दे रहे हैं डॉक्टर गुलजार, मीन्स मुन्ना भाई एमबीबीएस ट्रेनिंग दे रहे हैं। और रेडियो कश्मीर श्रीनगर में इनने दो तीन दिन ट्रेनिंग दी और उस ट्रेनिंग की सर्टिफिकेट भी। Unfortunately Indian Red Cross Society की मिस्टर गुलजार साहब को लाइफ टाइम मेंबरशिप, वो भी आप देख सकते हैं। और ये नंबर क्या है, 1673 ऑफ 2000, 2000 में इनको लाइफ मेंबरशिप मिला है। किसमें? Indian Red Cross Society. Is not it shame for our system? ये शर्म की बात नहीं है क्या? उसके बाद अगर देखेंगे even disaster risk reduction, spheres and disaster risk reduction की एक सर्टिफिकेट है 14 से लेके 16 जनवरी 2019 में तीन थ्री डेज का प्रोग्राम है, उसमें बंदा ट्रेनिंग दे रहा है। Is not it shame for our system? क्योंकि हाई ऑफिशियल्स तो ये देखते ही नहीं है, उनके आँखों के सामने ये गबन करते हैं और वो आराम से ऐसे बैठे हुए हैं। Is not it shame for your credibility? और आप लोग सैलरी लेते हो इतने, हम जनरल पब्लिक के खून पसीने, टैक्स टैक्स पेयर्स के खून पसीने की मेहनत से आप सैलरी लेते हो, बट you are accountable आप हो, but you are not doing your work. उसके बाद board of directorates international society Hong Kong से इनको सर्टिफिकेट मिलता है 1984, डॉक्टर ऑफ चाइनीज मेडिसिन। वो सर्टिफिकेट भी मैं दिखाऊँगा, वो ये खुद प्रूव करेंगे कि वो कहाँ से लाया और क्या किया। उसके बाद American Academy of Continuing Medicine Education, उससे एक सर्टिफिकेट प्रोवाइड करते हैं। और उसके बाद सो सैड, बहुत सारे आप लोगों में जाते होंगे खैबर मेडिकल इंस्टीट्यूट श्रीनगर, लेकिन खैबर वालों ने इस बंदे को अपॉइंटमेंट ऑर्डर दिया 10 12 18 को खैबर मेडिकल इंस्टीट्यूट भाई साहब को, डॉक्टर गुलजार को, डॉक्टर गुलजार साहब को ये क्या करते हैं, अपॉइंट करते हैं। और as a resident doctor, resident doctor उनको अपॉइंट करते हैं और सैलरी भी अच्छी खासी देते होंगे। और नीचे अगर साइन देखेंगे, management Khyber Medical Institute. Is not it shame for you people? Is not it shame for your institution? आप लोगों को शर्म आनी चाहिए। वो सबसे पहले करते थे national drug store Hawal Srinagar, उसकी फोटोग्राफ पीछे देख लीजिए। उसके बाद मैनकाइंड फार्मेसी नौशहरा श्रीनगर। उसके बाद मेडिविन फार्मेसी, जो मैंने आज सिटिंग ऑपरेशन किया, ये पूरा मेडिविन फार्मेसी में किया, एज ए पेशेंट बन के गया। ये पूरी डिटेल आप देख लीजिए कैसे कैसे वो मुझे इलाज करते हैं और वो मुझे कैसे प्रिस्क्रिप्शन देते हैं, क्या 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 कहते हैं, और आप देख लीजिए मुझे टेबल पे लिटाते हैं, क्या क्या करते हैं, वो पूरा एक्शन आप खुद ब खुद देखेंगे। और फिर मुझे कॉल करते हैं, कॉल करने के बाद मुझे कितना गुस्सा आता है, क्योंकि कहते हैं आपको जो मतलब चाहिए वो सब मैं दे दूंगा, और मैं उस पर कितना चिल्लाता हूँ, वो कन्वर्सेशन करता हूँ और पूछता हूँ ये कब वहाँ बैठेंगे। मैं सीधे कहता हूँ उनको मेरा एक पेशेंट है, उनको आना है, और वो क्या कहते हैं वो भी देख लीजिए। उसके
अत मे अत रिलेटिव गांदरबल हज बह एक्चुअली अनंतनाग पे पान।
अनंतनाग?
आ मे अत रिलेटिव हज।
मतलब तुम कत पे हावुन हावुन पेशेंट कत पे हावुन?
गांदरबल पे हज सर।
अच्छा गांदरबल कत जाए?
तम मेन अति रोजान गांदरबल। प्रॉपर।
बुधवार दह इंशाअल्लाह
बुधवार दह डॉक्टर गुलजार हज।
आ।
ओनली वेडनेसडे ना?
ओनली वेडनेसडे।
कस बजे पे कस बजे ताम आसान?
मगर अपॉइंटमेंट थोवन फिक्स कर गोड़े।
अपॉइंटमेंट फ़ीस कूत हज सर रटन?
Three hundred.
Three hundred. Gastro medicine हज युस
अहन डॉक्टर गुलजार कंसल्टेंट गैस्ट्रो मेडिसिन।
आ सुई हज फिजिशियन त बेय ना स्पेशलिस्ट।
अहन अहन फिजिशियन त जनरल फिजिशियन।
यह सिर्फ़ अति वेडनेसडे ही योत आसान?
वेडनेसडे योत सिर्फ़।
बाकी दोहन कत वुचन?
बाकियन दोहन छुन अस पाई कह एज सच कत यम वुचान यम मगर मेजॉरिटी यम आसान गरि।
ओके गरी वुचन हाँ?
आ।
Okay thank you sir thank you.
के बाद ग्रेटर कश्मीर में एड आता है, top gastroenterologist now soon in Ganderbal. Is not it shame for the system? Is not it shame for the people who are media? जो मीडिया से रिलेटेड है वो कैसे कैसे इनको ये शर्म की बात नहीं है कि top gastroenterologist in Ganderbal district, उसके बाद इंटरव्यू भी दिया जाता है 18 जनवरी को, for first time top gastroenterologist is in Ganderbal. मेरी रिक्वेस्ट है।
औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सभी लोगों का VACC 24 News में स्वागत है। मैं आपको लाइव विजुअल्स में ये दिखाने की कोशिश करूंगा कि हाल ही में जम्मू कश्मीर के अंदर बर्फबारी हुई और जिस में आप देख सकते हो मेरे पीछे कि पूरी तरीके से जो है पूरी ज़मीन जो है सफ़ेद चादर में लिपटी हुई है। ये अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है। इसके साथ साथ हम आपको आज ये खबर देने की कोशिश करेंगे कि आप लोगों ने देखा होगा कि सोशल मीडिया पर एक वीडियो सर्कुलेट हो रही है, जो हम भी आपको विजुअल्स में दिखाने की कोशिश करेंगे कि जम्मू कश्मीर के अंदर आए दिन हम देखते हैं कि फेक डॉक्टर्स प्रैक्टिस कर रहे हैं प्राइवेट क्लिनिक्स के अंदर और कहीं न कहीं मेडिकल शॉप्स के अंदर भी।
ये जो डॉक्टर साहब आज एक्सपोज हुए हैं, आप देख लीजिए इन्होंने सिविल सोसाइटी से कितनी सर्टिफिकेटें हासिल की है, लेकिन जब इसकी डिग्री चेक की गई तो वहां पर पाया गया कि वो डॉक्टर फेक है, उसने कभी मेडिकल कॉलेज का दरवाज़ा ही नहीं देखा है। और आप देख सकते हो कि इस वीडियो में एक हॉस्पिटल का नाम भी जिक्र किया गया है, जिन लोगों ने बाज़ाब्ता तौर पे इस फेक डॉक्टर को अपने क्लिनिक में परमिशन दी थी प्रैक्टिस करने की, वो है खैबर हॉस्पिटल। मैं नाजरीन को ये चीज़ बोलना चाहूँगा कि अक्सर हमने देखा है कि हमारे दूर दराज पसमानदा इलाकों से भी लोग निकल के इस हॉस्पिटल में इलाज करने के लिए जाते थे और कभी अपने हमसाये से पैसा उधार लेकर, कभी अपने दोस्तों से और अपने मरीजों का इलाज करने के लिए जाते थे। कहीं न कहीं लोग हॉस्पिटल का इंफ्रास्ट्रक्चर देखकर ये जानते थे कि शायद इन हॉस्पिटल्स के अंदर जिस प्रकार का इंफ्रास्ट्रक्चर है, इसी प्रकार से इतने काबिल तरीन डॉक्टर साहिबान भी वहां पर होंगे। लेकिन आज जब ये एक्सपोज हो गया कि इन हॉस्पिटल्स के अंदर फेक डॉक्टर्स को बिठाया जाता है, तो इसलिए हम अवाम को, media is the fourth pillar of democracy, लोगों को इस बात से बावर कर देना चाहते हैं कि जब भी आप किसी डॉक्टर के पास चले जाइए, फर्स्ट ऑफ ऑल उसका रजिस्ट्रेशन नंबर चेक कीजिए, ये रजिस्टर्ड डॉक्टर है या ये कहीं से फेक डिग्री या किसी जगह से इसने कोई स्कैन करके डिग्री तो नहीं रखी है। अब जाहिर सी बात है, जो फेक डॉक्टर पकड़ा गया, आप वीडियोस में देखिए कि उसने लंदन डॉक्टर एसोसिएशन के साथ मेंबरशिप ली, उसने <clears throat> अमेरिकन मेडिकल एकेडमी से सर्टिफिकेट हासिल की। जब वही सर्टिफिकेट वो अपने क्लिनिक में चिपकाता है तो जाहिर सी बात है कि पेशेंट फेथफुल होगा। लेकिन यही सर्टिफिकेट देखने के बाद जब पेशेंट को आज मालूम हुआ होगा कि ये फेक था, तो कितनी बड़ी मायूसी हुई होगी। अक्सर हमने देखा है कि बहुत सारी जगहों पर हम देखते हैं कि आ, आ, बड़ी डॉक्टर्स जो है वो एक फेक है, इसलिए इसको एनालिसिस किया जाए और इनको जो मेडिकल ऑफिसर्स है, ब्लॉक मेडिकल ऑफिसर्स है, चीफ मेडिकल ऑफिसर्स है, उनको इसको सर्वाइव करना चाहिए कि उनके एरियाज में भी तो कहीं ऐसे लोग तो नहीं है। आप देखते रहिए V C T twenty four news Mohsin Khan के साथ।